Hello friends, welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं biology class 11 का चैप्टर नंबर 4, जो कि है आपका Animal Kingdom के मोस्ट important MCQs, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो इससे पहले के तीन चैप्टर के ऑलरेडी MCQs अपलोड हो चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखा है तो आपको वो भी देख लेना है, क्योंकि उसमें मैंने ऐसे बहुत से टिप्स एंड ट्रिक्स बताए हुए हैं आपके MCQs को सॉल्व करने के लिए। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए। सो, यहाँ पर हमसे फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है the body cavity formed by the splitting of the mesoderm is called. Question में कहा जा रहा है कि जो बॉडी कैविटी प्रेजेंट होती है जो कि मीजोडर्म की स्प्लिटिंग से बनती है उसको क्या कहा जाता है। तो आप सभी को पता होगा कि जो हमारी बॉडी होती है मोस्टली अगर ट्रि-, अ, ट्रिप्लोब्लास्टिक टाइप है तो उसमें तीन जर्म लेयर्स पाए जाते हैं। एक तो होता है आपका एक्टोडर्म, दूसरा होता है आपका एंडोडर्म और तीसरा होता है आपका मीजोडर्म। तो जब मीजोडर्म की स्प्लिटिंग होती है तो डायरेक्टली ये जो स्टेटमेंट है वो आपकी एनसीईआरटी से उठाया गया है और इसका जो आंसर होगा that is your option number B, कि जो सीलोम, अ, यहाँ पर क्या होता है कि आपकी सीलोम की फॉर्मेशन होती है जब आपका मीजोडर्म स्प्लिट कर जाता है, टूट जाता है। तो ऐसे में क्या होता है कि जो कैविटी होती है इसके लेफ्ट हैंड साइड पे भी आपका मीजोडर्म प्रेजेंट होता है और इसके राइट हैंड साइड पे भी क्या होता है, मीजोडर्म प्रेजेंट होता है। और मान लो कि ये आपका क्या है, खाली भाग है, ये मीजोडर्म था और ये एंडोडर्म था। ओके, आई होप सो कि आपको समझ में आ गया है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है स्यूडोसीलोम इज फाउंड इन, कि स्यूडोसीलोम कहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये एक बहुत ही बड़ा एक्सेप्शन है जो कि आपको याद कर लेना है एज it is. आपको पता होना चाहिए कि जो स्यूडोसीलोम है वो आपको एस्केहेलमिन्थीज में देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर कई बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं क्योंकि ऑप्शन में आपको एस्केहेलमिन्थीज दिया ही नहीं गया है, बल्कि यहाँ पे तो नाइडेरिया है, प्लेटीहेलमिन्थीज है, नेमेटोडा है, एनेलिडा है। तो आपको पता होना चाहिए कि एस्केहेलमिन्थीज को हम प्यार से क्या बोलते हैं, नेमाटोडा भी बोलते हैं। ओके, सो इस क्वेश्चन का जो इसलिए सही आंसर होगा that is your option number C. Next question की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following cells are found in the Porifera only, कि आखिरकार, अ, किस टाइप के सेल्स जो हैं वो आपको सिर्फ और सिर्फ पॉरीफेरा में ही देखने को मिलते हैं, मतलब वो उनका कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है, ठीक है। हर फाइलम का कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी आपको याद होना चाहिए और आपकी एनसीईआरटी में जितनी भी बोल्ड बोल्ड करके चीज़ें लिखी हुई हैं वो तो आपको एज कम से कम वो याद होना चाहिए, ठीक है। और वैसे तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप मैक्सिमम से मैक्सिमम Animal Kingdom में याद कर सको। सो पॉरीफेरा का जो स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक होता है गाइस कि पॉरीफेरा में आपके कोइनोसाइट सेल्स पाए जाते हैं जिनको प्यार से कॉलर सेल्स भी कहा जाता है। हो सकता है कि आपके ऑप्शन में कॉलर सेल्स ही रहे, कोइनोसाइट्स ना रहे, तो आप क्या करेंगे, क्या रोने लगेंगे? बिल्कुल भी नहीं रो सकते, है ना। तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा। सो कोइनोसाइट्स का नाम कॉलर सेल्स भी है। आपको एक नोट कॉपी लेनी है उसमें एक्स्ट्रा पॉइंट जितना भी मैं बताती हुई जाऊंगी आपको नोट करते हुए चलना है, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following level of organisation is found in the coelenterates, कि आखिरकार जो आपका सिलेंट्रेट्स होता है फाइलम, उनमें किन लेवल का ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है। मीन्स ये बात तो ठीक है कि मल्टी सेलुलर है, लेकिन किस लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है, तो आपको पता होना चाहिए कि जो पॉरीफेरा होता है, आपको सीक्वेंस वाइज पहली बात तो सारे के सारे फाइलम के नाम याद होने चाहिए, वरना क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं हो पाएगा। Please try to understand. Porifera में क्या होता है कि आपका सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है। वहीं अगर हम बात करें सिलेंट्रेट्स में, तो वहाँ पर आपको क्या मिलता है, टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, कई बार पॉरीफेरा का पूछते हैं, कई बार सिलेंट्रेटा का ही पूछते हैं। आगे के फाइलम का बहुत ही कम चांसेस है कि आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है that is your option number B. Next question की तरफ बढ़ते हैं, question number fifth, excretion in flatworm is by, कि आखिरकार जो फ्लैटवॉर्म्स होते हैं उनमें एक्सक्रीशन किस तरीके से होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि कई ऐसे फाइलम है जिनमें ना कि स्पेशल टाइप के स्ट्रक्चर प्रेजेंट है उनकी एक्सक्रीशन के लिए और इन सब ऑस्मो रेगुलेशंस के लिए, तो ये सारे के सारे पॉइंट्स आपको याद करने पड़ेंगे, ओके। इसीलिए मैं MCQs के थ्रू समझा रही हूँ और आपको अभी के अभी जो है सब कुछ याद करते हुए चलना है, कल पे कुछ भी नहीं टालना है। सो फ्लैटवॉर्म में जो एक्सक्रीशन के लिए हमारा स्ट्रक्चर होता है उसका नाम होता है फ्लेम सेल्स। आपको किसी भी तरीके से याद करना है, ठीक है, याद तो करना ही होगा, कोई और चारा है ही नहीं आपके पास। मालफीजियन ट्यूब्यूल क्या होता है, मोस्टली इंसेक्ट्स वगैरह में देखने को मिलता है, आर्थ्रोपोडास ग्रुप में, ओके। और अगर नेफ्रीडिया की बात करें, एस्केहेलमिन्थीज में देखने को मिलता है। नेफ्रॉन तो आपके ह्यूमन में ही देखने को मिलता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि triploblastic unsegmented animal with the complete alimentary canal कौन हो सकता है। अब जिसके अंदर सारे के सारे फीचर्स प्रेजेंट होना चाहिए, वो ट्रिप्लोब्लास्टिक भी होना चाहिए, वो आपका अनसेगमेंटेड भी होना चाहिए, वो आपका कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल वाला भी होना चाहिए। तो अगर आपको पता है कि प्लेटी हेलमिन्थीज तक क्या है कि आपका इनकम्प्लीट टाइप का जो है वो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाता है, इसका मतलब कि इसके आगे के ग्रुप हमें ढूंढने चाहिए, तभी हमारा आंसर सही हो पाएगा। एक बात बताओ, हाइड्रा, हाइड्रा तो सीलेंट्रेटा से बिलोंग करता है और वो तो डिप्लोब्लास्टिक है, तो कतई गलत है। लीवर फ्लूक भाई प्लेटी हेलमिन्थीज का ये गलत है, प्लेनेरिया गलत है। आपको कंफ्यूज करने के लिए दे रहा है ये प्लेटी हेलमिन्थीज के जितने भी एग्जाम्पल दे रहा है, बट इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा that is your option number A, okay. Next question की तरफ बढ़ते हैं। The coral reef is formed by, कि जो कोरल रीफ बनते हैं, बहुत बड़े बड़े कोरल रीफ देखने को मिलते हैं, जिससे कि पूरा आइलैंड टाइप का बन जाता है कई बार, उस वो आखिरकार कौन से फाइलम की वजह से बनते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि जो सीलेंट्रेट्स होते हैं उनके बहुत सारे डिपॉजिट्स बन जाते हैं और इतना इतना सारा वो जमा हो जाते हैं कि वो पूरा एक ज़मीन टाइप की, एक रीफ टाइप की बना देते हैं, कोरल रीफ टाइप, तो उसको उसी की वजह से जो है ये बनते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the common name of Sepia is, कि सिपिया का कॉमन नेम क्या है, मतलब कि सिपिया को हम लोग प्यार से क्या बोलते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है ना कि हर फाइलम के एग्जाम्पल को आज ही के दिन में एक चार्ट बनाइए, अपने रूम में लगाइए और डेली सुबह सुबह उठ के पढ़िए उसको कि किस ऑर्गेनिज्म का क्या कॉमन नेम है, क्योंकि ये क्वेश्चन आ सकता है यहाँ से। जो सीपिया है उसको प्यार से कटल फिश कहा जाता है, कतल कतल कतल, ठीक है। किसी भी तरीके से आप ट्रिक से या जैसे भी आप लोग थिंकिंग स्किल से आप लोग इन चीज़ों को याद कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बार बार पढ़ेंगे तो वैसे भी आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉर्डेट्स मे नॉट हैव, कि कॉर्डेट्स के पास क्या हो सकता है कि ना हो। तो कॉर्डेट्स के चार फीचर सभी बच्चों को याद होने चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी में गिवन है कि कॉर्डेट्स के पास सबसे पहले नोटोकॉर्ड तो होना ही होना चाहिए, वरना तो क्या ही बेइज्जती है, है ना। फर्स्ट यही हो गया कैरेक्टर। दूसरा क्या है, दूसरा यही है कि उसके पास डॉर्जल हॉलो नर्व कॉर्ड होना चाहिए, पीछे की तरफ ही होना चाहिए, हॉलो ही होना चाहिए, है ना, नर्व कॉर्ड होना ही चाहिए, ये आपका पॉइंट हो जाएगा। थर्ड वाले पॉइंट की बात करूँ कि उनके पास पेयर्ड फेरेंजियल गिल स्लिट्स होने चाहिए, पेयर्ड फेरेंजियल गिल स्लिट्स होने चाहिए। फोर्थ क्या है आपका, पोस्ट एनल टेल होना ही चाहिए। तो अब यहाँ पे देखो गिल स्लिट्स है, नोटोकॉर्ड है, डॉर्जल नर्व कॉर्ड है, तो ये सारी चीज़ें तो प्रेजेंट होती हैं कॉर्डेटा में। Vertebral column, vertebral column present होता है क्या कॉर्डेटा में? बिल्कुल भी नहीं, ये सिर्फ आपके वर्टिब्रेट में प्रेजेंट होता है, सारे के सारे कॉर्डेट में नहीं प्रेजेंट होता। कहा जाता है कि all vertebrate are chordate but all chordate are not vertebrate. बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट आपकी एनसीईआरटी का, समझने लायक स्टेटमेंट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और आई होप सो कि आपको समझ में आ गया है। सो, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है that is your option number A. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक शार्क डज नॉट हैव, कि एक शार्क के पास क्या चीज़ नहीं हो सकती है। तो भाई आपको शार्क सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि हाँ ये आपके कॉन्ड्रिक्थाइस वाले ग्रुप से क्या करता है, बिलोंग करता है। सबसे पहली बात ऑस्टिकथाइस से बिलोंग नहीं करता है। फर्स्ट पॉइंट सभी बच्चे याद कर लेंगे। नेक्स्ट सुन लो, अब आप ना क्या करो कि आप ना कॉन्ड्रिक्थाइस के फीचर निकालना शुरू करो। आपको पता है कि कॉन्ड्रिक्थाइस में क्या होता है, प्लेकोइड स्केल्स होते हैं, सही कह रहा है। वेंट्रल माउथ होता है, सही कह रहा है। गिल स्लिट्स तो यार प्रेजेंट ही रहेंगे, एटलीस्ट ये आपका कॉर्डेट होता है, तो इसका मतलब स्विम ब्लेडर इसके पास प्रेजेंट नहीं होता है। आप चाहो तो आंसर एलिमिनेट करके निकाल सकते हो, वरना एनसीईआरटी में डायरेक्टली भी लिखा हुआ है कि जो आपके, अ, कॉन्ड्रिक्थाइस होते हैं उनमें किसी भी तरह का स्विम ब्लेडर प्रेजेंट नहीं होता है, इसीलिए उन्हें कॉन्स्टेंटली मूव करना पड़ता है बिना कुछ सोचे समझे। सो, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा that is your option number B. Next question की तरफ बढ़ते हैं। Which one of the following is a four chambered heart. किसके पास फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है गाइस, किसके पास फोर चैम्बर्ड होता है? एक बात बताओ, फ्रॉग एम्फीबियन है भाई, फोर चैम्बर्ड नहीं रहेगा। स्नेक नहीं रहेगा, लिजार्ड नहीं रहता है, हम क्या करें। क्रोकोडाइल के पास होता है फोर चैम्बर्ड हार्ट, जो कि एक एक्सेप्शन भी है, बल्कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, बचपन से पढ़ाया जा रहा है हमें। आई होप सो कि सभी बच्चों को पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which one of the following is a characteristic of mammal only, कि इनमें से कौन सा ऐसा कैरेक्टरिस्टिक है जो केवल मैमल में मिले, केवल मैमल में मिले, ये नहीं कि हाँ मैमल में मिले, नो, सिर्फ मैमल में ही मिलना चाहिए। कई बच्चे गलत तरीके से क्वेश्चन पढ़ते हैं और गलत आंसर करके आते हैं। यहाँ पे देखो वार्म ब्लडेड, बच्चे कहेंगे अच्छा वार्म ब्लडेड तो होता है, ए ही हो गया आंसर, और सारे ऑप्शन पढ़ेंगे ही नहीं। ये गलत बात है। ये बोल रहा है स्पेशल होना चाहिए। वार्म ब्लडेड तो भाई उसमें भी होता है, है ना, जो हमारी वर्ड्स होती है, वेस्ट होती है, उनमें भी प्रेजेंट होता है। फोर चैम्बर्ड हार्ट गलत है। पिन्ना, जी हाँ, पिन्ना सिर्फ क्या होता है, मैमल्स में ही प्रेजेंट होता है और किसी में प्रेजेंट नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ो। नेक्स्ट क्वेश्चन है collar cells are found in, कि कॉलर सेल्स कहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। थोड़ी देर पहले ही बताया कि हाँ जो कॉलर सेल्स होते हैं वो आपके सीलेंट्रेट्स में पाए जाते हैं। तो अब सीलेंट्रेट आपको दे ही नहीं रखा ऑप्शन में, घुमा दिया। अब सीलेंट्रेट्स के एग्जाम्पल के बारे में सोचो कि सीलेंट्रेट के क्या पॉसिबल एग्जाम्पल आपके हैं। Sorry sorry guys, collar cells जो होते हैं वो आपके, अ, पॉरीफेरा में प्रेजेंट होते हैं। सो पॉरीफेरा के एग्जाम्पल आपको ढूंढने हैं, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था, ठीक है। कॉलर सेल्स क्या होता है, कॉलर सेल्स कोइनोसाइट जिसको बोलते हैं, आपके स्पॉन्जेस या पॉरी-, पॉरीफेरा में प्रेजेंट होता है। सो आपका जो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा that is your option number A. Okay, next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the canal system is the characteristic feature of, कि जो कैनाल सिस्टम है वो किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। सो कैनाल जो सिस्टम है गाइस वो आपका स्पॉन्जेस का ही फीचर है, पॉरीफेरा का ही स्पेशल फीचर होता है, जो कि आपको एज इट इज याद करना है। एक पूछा जाता है आपका वेस्क्यूलर सिस्टम, कि वेस्क्यूलर सिस्टम कहाँ पे प्रेजेंट होता है, तो वो ना आपका इकाइनोडर्मेटा में प्रेजेंट होता है, बहुत ही स्पेशल फीचर है उसका। तो आपको ये बात आपको ऐसे ही अच्छे से याद कर लेनी है, ठीक है। दो ही यहाँ से पॉसिबल क्वेश्चंस बन सकते हैं। इकाइनोडर्मेटा को पूछेगा तो वेस्कुलर सिस्टम बोल देना, और यहाँ पे कैनाल सिस्टम आप लोग बोल देना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और इकाइनोडर्मेटा के जितने भी पॉसिबल एग्जाम्पल्स हैं सब कुछ याद कर लेना, क्योंकि यार ऑप्शन में आपका डायरेक्टली ना बोल के वैसे भी बता सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the rightly matched, कि इनमें से कौन सा सही पेयर बना हुआ है। सो, क्या फाइसीलिया को पोर्चुगीज मैन ऑफ बार प्यार से कहा जाता है, क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही बोल रहा है। क्या पेनिट्वेला को सी फैन बोलते हैं? बिल्कुल नहीं, इसको सी पैन बोलते हैं, पैन। एडमशिया को क्या सी पैन बोला जाता है? बिल्कुल भी नहीं। एडमशिया को क्या बोलते हैं हम लोग? एडमशिया को हम लोग प्यार से क्या बोलते हैं? आपको पता होना चाहिए, सी एनीमोन बोलते हैं, ठीक है। और जो गोर्गोनिया होती है उसको क्या बोलते हैं? उसको सी फैन बोलते हैं। तो ये सारे के सारे तीनों ऑप्शन गलत है, जो आपका ऑप्शन नंबर ए है वही बस सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, न्यूडोब्लास्ट आर, uh, यूज्ड फॉर, कि न्यूडोब्लास्ट का किस लिए यूज किया जाता है। डायरेक्टली एनसीईआरटी में बताया गया है कि एनकॉरेज के लिए भी हेल्पफुल है, डिफेंस के लिए भी हेल्पफुल है, कैप्चर के लिए भी हेल्पफुल है। ऑल ऑफ द गिवन इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। ओके, अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The gastrovascular cavity is located in, कि आखिरकार ये जो गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी होती है वो कौन कहाँ पे पाई जाती है, कौन से फाइलम में पाई जाती है, एटलीस्ट आपको ये पता होना चाहिए। सो गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी क्या होता है, सीलेंट्रेट्स के अंदर प्रेजेंट होता है। सो यहाँ पे आपको सीलेंट्रेट का एग्जाम्पल ढूंढना है बढ़िया वाला। अर्थबॉम्ब बिल्कुल नहीं है, हाइड्रा जी हाँ उसी का ही एग्जाम्पल है। लीवर फ्लूक किसका एग्जाम्पल, एक बात बताओ, प्लेटीहेलमिन्थीस का है ना।
एस्करीज किसका है? एस्केलमिन्थीज का है। तो यहाँ पे आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. Next question की तरफ बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, द बॉडी बियर्स, यहाँ पर आपको फिल इन द ब्लैंक दिया गया है, external rods of the ciliated comb plates in the Pleurobrachia. तो पूछा जा रहा है कि जो टीनोप्लाना का एग्जाम्पल है प्लूरोब्राकिया, उसमें बेसिकली टीनोप्लाना और प्लूरोब्राकिया एग्जाम्पल होते हैं टीनोफोरा के। सो इसमें कितने आपके बॉडी के अंदर कितने रॉड्स होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। डायरेक्टली एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, थोड़ा टिपिकल क्वेश्चन है, बट आपको पता होना चाहिए कि हाँ एट एक्सटर्नल रॉड्स उसमें पाए जाते हैं। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, डिफरेंट टाइप के एग्जाम में, हो सकता है कि आपके एग्जाम में भी पूछ लिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ctenophora are commonly known as, कि टीनोफोरा को हम बेसिकली प्यार से क्या बोलते हैं, ठीक है, टीनोफोरा को प्यार से क्या बोला जाता है? टीनोफोरा को गाइस प्यार से सी वॉलनट बोला जाता है। उसे बोला जाता है कि वो समुंदर की क्या है, अखरोट की तरह है, क्योंकि वो गोल गोल सी होती है, है ना। टीनोफोरा का एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक है बायोल्यूमिनेसेंस का, जिसका मतलब होता है कि उसके अंदर एबिलिटी है कि वो बायोलॉजिकली क्या कर सकती है, आपका लाइट इमिट कर सकती है, ठीक है, मतलब उसके पास इतनी शक्ति है कि हाँ उससे लाइट लाइट निकलेगी और एकदम पूरा समुंदर चमक उठेगा। तो उसको इसलिए इसको प्यार से क्या बोला जाता है, सी वॉलनट बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash which help in swimming in Annelida, कि एनालिडा में स्विमिंग के लिए कौन हेल्पफुल होता है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि कई बच्चे कंफ्यूज होंगे कि पैरापोडिया होगा कि नेफ्रीडिया होगा, ओके। तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, स्विमिंग के लिए बोल रहा है तो स्विमिंग के लिए आपका आंसर जाएगा पैरापोडिया। लेकिन अगर इसने पूछा होता कि नहीं एक्सक्रीशन के लिए बताओ या ऑस्मो रेगुलेशन के लिए बताओ, तो वहाँ पर आपका क्या होता, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाता, ठीक है। तो इसके लिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा that is your option number A. Next है, this is the largest phylum of animal on the earth, कि आखिरकार largest phylum of animal on the earth कौन है, तो आपको पता होना चाहिए ऑर्थ्रोपोडा होता है। अगर सेकेंड लार्जेस्ट पूछेगा, सेकेंड लार्ज पूछेगा तो वो आपका मोलस्का हो जाएगा, ओके। ये दोनों बातें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the excretory organ in the cockroaches is, कि कॉकरोच के अंदर जो आपका एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है वो बेसिकली क्या होता है। सो, यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो आपको थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया था कि जो आपके, अ, जितने भी इंसेक्ट्स होते हैं या जो आपके ऑर्थ्रोपोडाज होते हैं उनके अंदर माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स जो होता है वो एक्सक्रीटरी ऑर्गन के रूप में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the mouth contains a file like grasping organ for the food is called. तो जो आपके मोलस्कास होते हैं ना गाइस, उनमें उनके माउथ में क्या होता है कि एक file like grasping organ present होता है आपके फूड के लिए, ठीक है। तो उसको क्या कहा जाता है प्यार से, तो उसको प्यार से ना रेडुला बोला जाता है। अब मेडुला से कोई भी कंफ्यूज नहीं होगा, एनसीईआरटी उठाओ, रेडुला ही है और रेडुला ही याद करो, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following column and select the correct option. आपको करेक्ट ऑप्शन, अ, मतलब मैचिंग का क्वेश्चन है गाइस, मिला, मिलान करना पड़ेगा, मिलान करो, बचपन में करते थे ना वैसे ही मिलान करो। सो कह रहा है पिल्ला को प्यार से क्या बोलते हैं, पिल्ला का कॉमन नेम क्या है। सो पिल्ला को प्यार से एप्पल स्नेल बोलते हैं। यहाँ पे थोड़ी सी मिसप्रिंटिंग हो गई है, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पिल्ला को क्या बोलते हैं, एप्पल स्नेल बोलते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं कि ए का, पी का थर्ड होना चाहिए ना, पी का थर्ड होना चाहिए। तो पी का थर्ड किस में है भाई, पी का थर्ड एक ही में है, तो इसलिए आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आप चाहो तो और किसी से भी देख सकते हो। क्यू का कह रहा है कि फोर्थ है, तो हाँ डेंटेरियम टस्क सेल बोलते हैं, सही कह रहा है ना। चीटोप्लूरा को क्या बोलते हैं, चिटॉन बोलते हैं। ऑक्टोपस को क्या बोलते हैं, डायबल फिश बोलते हैं। तो सारे के सारे मैच हो गए, काम बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ, question number twenty fifth. In which of the following phylum while the adult shows the radial symmetry the larva shows the bilateral symmetry. आपके आखिरकार ऐसा कौन सा फाइलम है जिसमें कि अलग ही लेवल का ड्रामा चल रहा है। जो एडल्ट है ना गाइस वो रेडियल सिमेट्री को दिखाता है, लेकिन जो लार्वा है वो आपके बायलेटरल सिमेट्री को दिखाता है। तो इसका जो एग्जाम्पल है वो आपका है इकाइनोडर्मेटा। एज it is आपको याद कर लेना है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। स्टारफिश वगैरह जो होती है ना वो इस तरह के कैरेक्टर्स को दिखाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, notochord is present only in the larval tail. कि अगर आपका नोटोकॉर्ड सिर्फ लार्वल टेल में प्रेजेंट है तो उस ग्रुप को क्या बोला जाता है, उस ग्रुप को गाइस यूरोकॉर्डेटा बोला जाता है। लेकिन अगर आपके एकदम सर से लेकर पीछे तक पूरी ज़िंदगी भर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है तो उसको सेफेलोकॉर्डेटा कहा जाता है। और यूरोकॉर्डेटा एंड जो आपके सेफेलोकॉर्डेटा होते हैं उनको साथ में हम लोग प्यार से प्रोटोकॉर्डेटा बोलते हैं। ये सारी बातें आपको क्लियर होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉन्ड्रिक्थाइस इज कैरेक्टराइज बाई, कि कॉन्ड्रिक्थाइस के अंदर आखिरकार क्या प्रेजेंट होता है। थोड़ी देर पहले ही बताया था वेंट्रल माउथ प्रेजेंट होता है और प्लेकोइड स्केल्स प्रेजेंट होते हैं। ओके, सो ये पॉइंट जो है वो आपका सही हो जाएगा। इसी के साथ जो आपका ऑप्शन नंबर डी है इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे की तरफ बढ़ते हैं, the limbless amphibians are, कि आखिरकार जो लिम्बलेस एम्फीबियन का एक, एक ही एग्जाम्पल है आपकी एनसीईआरटी में जिसको प्यार से इक्थियो फिश बोला जाता है। क्या बोला जाता है, इक्थियो फिश। आप इसको इस तरीके से याद कर सकते हो, बोल रहा है लिम्बलेस मतलब उसके कोई हाथ पैर नहीं है। तो यहाँ पे फिश तुम्हें समझ में आ रहा है, फिश जो मछली होती है क्या उसके हाथ पैर होते हैं, नहीं होते ना, तो इसी तरीके से आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है pneumatic bones are expected to be found in, कि न्यूमेटिक बोन्स आपको कहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। तो भाई न्यूमेटिक बोन्स जो होते हैं वो उड़ने के लिए हेल्पफुल होते हैं, तो पक्षियों के अंदर प्रेजेंट रहेंगे। अब पक्षी ढूंढ लो, इसमें से चार ऑप्शन दिए हुए, पक्षी ढूंढ लो, क्या नहीं ढूंढ पाओगे, क्या ढूंढ लोगे इजीली। पिजन दिख रही है, है ना, कबूतर दिख रहा है, कबूतर आ आ वाला और जाजा वाला, है ना। न्यूमेटिक बोन्स कहाँ प्रेजेंट होंगे, पिजन में प्रेजेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, और इसी के साथ हमारा ये लास्ट क्वेश्चन भी है।
When any plane passing through the central axis of the body divides the organism into the two identical halves, it is called. कहते हैं कि जब कोई भी प्लेन आपके ऑर्गेनिज्म को दो पार्ट में बांट दे, कोई भी प्लेन, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को क्या कहा जाता है भाई? रेडियल सिमेट्री कहा जाता है। लेकिन अगर एक ही प्लेन काट पाए तो उसको बायलेटरल सिमेट्री कहते हैं। कोई भी प्लेन उसको दो हाफ्स में, आइडेंटिकल हाफ्स में ना काट पाए तो उसको एसिमेट्रिकल कहते हैं। बायलेटरल सिमेट्री का एग्जाम्पल एक बताओ, ह्यूमन होता है। अगर हमें बीच से काट देंगे एकदम कतई, मान लो ये आपका कोई इंसान है, है ना, इसको एक काम करते हैं बीच से काट देती हूँ मैं, एकदम बीच से काट दूंगी, ये देखो, अरे सही से काटो, हाँ, तो एक आँख यहाँ, एक आँख यहाँ, आधा नाक इधर और आधा नाक इधर, है ना, आधा मुंह इधर, एकदम आइडेंटिकल है, समझ रहे हो। तो आप इस तरीके से क्या है कि आप याद कर सकते हो। सो गाइज यही थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए guys. Thank you guys, thanks for watching my video.